यह यह जो आजिए कि फिमयल हेल्ड एक इंप्रॉम्टन टॉपिक है और हर एक यंग और ओर्ड फिमयल के लिए इंप्रॉटन है मिनारकी से लेक कर मीनों पास तक अलग लग तरह की मैस्वोल प्राउलम या होर्मोनल प्राउलम्स से फिमयल बुज़रती है कि मिनार्कीमें जब पिलेट डिलेट मिलोते हैं कि ए पार अगया है किसे बाद काफी देर माई पिलेट नी आय Under 4 को 6 मीन च्पर невाध जो प्रीक्रेस नी पीलेटिए । तो ये सारी चीदिए मिनार्की से शुरू रहती हैं और कई बार मीनो पॉस्तर चलती रहती हैं बहुत गवर्मन है आजकर PCOD, Polycystic Avarian Disease काफी यंग फीमेल जो हैं इससे दूझ रही हैं सिडेंटरी हैबिट्स, नो एक्सरसाइज, बहर का घाना पीना, स्ट्रेस यह सारी फैक्टर्स जो है इसमें पाउंट करते हैं डिजीज देले हैं हॉर्मोंस के डिजीज बीसी जयते हैं और आपके PCOD है यह बीसी बहुत सी फिमेल या श्रण के गारण या गब्राहत के गारण या लैक ओफ नॉड़िज के गारण अपनी ये प्रॉडम शेयर नहीं कर सकती ना तो वो डॉक्टर को बताती हैं और अपने पेरिंट्स को मदर को भी ये कहने जी जगती हैं कि मिलको ये प्रॉडम तो जब तक अप ये प्रॉडम बताएंगे नहीं आपका अल नहीं होना फीमेल मेंस्टर डिसॉर्टर बहुत कामन है उनके हॉर्मोन्स चींड होने के कारण जब होंगों का बैलनस बरापर नहीं होता तो ये मैस्टर प्रॉडम शुरू हो जाती है हमने उस इन बैलनस को बैलस करना है तो आपके यह हॉर्मोंस की प्रॉडम सेटल हो जाएगे। PCOD भी इसे में अपता है कि Ovarian cyst जो है बनने शुरू हो जाती हैं Multiple cysts बनती हैं This is due to the hormonal charges हॉर्मोंस को हम सेटल करेंगे, बैलंस करेंगे और यह प्रॉडम बिल्कुल ठीक हो जाती है Lichoria है कैसी प्रॉडम है जो फीमियोज में common मिलती है Mind Lichoria is normal है अगर आपके उजाइना से हलका सा discharge को रहा है जो ना तो बहुत smelly हो ना बहुत sticky हो तो it is a long अगर बहुत जादा होता है आपको smell काफी आती है तो आपको इसकी treatment की शुरूरत है क्योंकि अंदर कुछ ना कुछ infection कुछ ना कुछ imbalance चड़ रहा है आपकी body में जो यह disease दिए रहा है फीमियोज में infertility का भी यही कारण है कि hormones के imbalance हुआ और रो लगातार चलता रहा कई बार tubes ब्लॉक हो रही है या uterus में कुछ fibra बन गया या कोई छली यासी बन गया जो service को ब्लॉक कर सके कुछ infections ऐसी हो गई जो उसकी infertility को बढ़ाती है thyroid की भी ऐसी problem है जो इस चीज को बढ़ाती है stress factors है जो इसके साथ stress factor अगर जादा बढ़ जाए आपकी hormones की problem बढ़ जाती है तो एर्वेदिक में इसके क्या treatment है एर्वेदिक में काफी ऐसी जड़ी बूटिया है काफी ऐसी herbs है जिनके stress को हम यूज करते है for fever results चाहिए उनकी menstrual problem हो कम menses आते हो heavy bleeding हो menses आना बंद हो गया हो thyroid के related problem हो PCOD हो Lichoria हो uterine fibroid हो हर तरह की problem के लिए आयर्वेदिक शास्तों में बहुत अच्छे योग दिये हुए जो इस disease को इस problems को पुरी तरह हो कर सकते है तरह females हमारे बास आती हैं जिनके development कम होई होती है जिनके चलनब और sexual sexual characters जैसे breast है या उनके जो बाकी पार्ट से इनके development कम होती है तो ये भी एक hormone disease है आम तर से लड़कियां ये कहने में शर्माती है या उसको treatment में शर्माती है पर अगर आपको आपके body में कुछ changes ऐसे लगती हो जो आपको नॉर्मल नहीं लग रही है तो उसका treatment आप बिना जुज़े करवाएं आप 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 आप